चलिए आज हम लोग ग्रो करते हैं धनिया को। धनिया को ग्रो करने के साथ साथ मैं आपको अपनी बाकी वेजिटेबल्स की अपडेट भी दिखाऊँगी। पर उस वीडियो में जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा channel सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। देखिए, ये धनिया को आपको दो पार्ट में डिवाइड करना है। आप जैसे बेलन या किसी चीज़ की मदद भी ले सकते हैं। इस तरह से दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो डिवाइड करने से क्या होता है कि धनिया जल्दी से जर्मिनेट हो जाती है। ये देखिए, ये मार्केट की धनिया है, इसे बीज भंडार से लिया गया है, इसलिए ये पिंक कलर के केमिकल में कोट है। आप चाहें तो घर की धनिया भी ग्रो कर सकते हैं। आप दो पार्ट में डिवाइड करने के बाद इसको आप 24 आवर्स के लिए पानी में भिगा कर रख दीजिए। इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बस जर्मिनेशन थोड़ी फास्ट हो जाती है। अगर आप डायरेक्ट धनिया को बिना पानी में सोक किए ही डाल देंगे तब भी धनिया ग्रो होगी, बस थोड़ा सा टाइम लेगी। ये देखिए, ये ग्रो बैग में मैं मिट्टी और कंपोस्ट डाल कर रख दिया था। अब इस तरीके से दूर दूर आप धनिया को स्प्रेड कर दीजिए, धनिया के सीड्स को। ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि नहीं आपको इतना इतना दूरी पे करना है। हो गया, अगर थोड़ा बहुत नज़दीक भी हो गया तो बाद में ये वाले जो पौधे हैं वो हम निकाल लेंगे जो ज़्यादा नज़दीक होंगे। इस तरीके से पूरा आप स्प्रेड करने के बाद आप इसको मिट्टी से कवर कर दीजिए। इस तरीके से कवर कीजिए कि सीड्स बिल्कुल दिखाई ना दें, क्योंकि एक तो सीड्स अगर ऊपर रह जाएंगे तो बहुत लैगी से हो जाएंगे, और अगर ऊपर रह गए तो चींटियाँ या फिर चिड़िया वगैरह इसे दिन में निकाल कर ले जाएंगी। इसलिए आप इनको मिट्टी से अच्छे से कवर कर दीजिए। जब ये मिट्टी से अच्छे से कवर हो जाए, ये देखिए, जब ये मिट्टी से अच्छे से कवर हो जाए तो बहुत हल्के हाथों से आप इसे टैप कर दीजिए ताकि ये बिल्कुल सेट हो जाए, सीड्स अपनी जगह पर हिले नहीं वहाँ से। इसके बाद आपको देना है पानी बिल्कुल हल्के हाथों से। इस तरीके से आप पानी दे दीजिए। पानी आप अच्छे से दीजिएगा और इस मिट्टी को मॉइस्ट ही रखिएगा, मतलब आप इसको जब भी इसकी मिट्टी सूखी दिखे आपको, आप पानी दे दीजिएगा। मिट्टी मॉइस्ट होने से क्या होगा कि ये सीड्स जल्दी जर्मिनेट होंगे। और अब बहुत ज़्यादा पानी भी मत दीजिएगा, वरना सीड्स सड़ भी सकते हैं या फिर जो जर्मिनेट हुए वो भी सड़ सकते हैं। इसलिए जब मिट्टी इसकी हल्की सी सूखी आपको दिखे तभी आप इसको पानी दीजिएगा। इस तरीके से बहुत अच्छे से आप पानी दे दीजिए।
अब मैं आपको दिखाती हूँ इसकी अपडेट। देखिए, आठ दिन के बाद ये इस तरीके से जर्मिनेट हुआ है। देखिए, कुछ सीड्स बिल्कुल दिखने लगे हैं, कुछ अभी जर्मिनेशन जिन कुछ का स्टार्ट हुआ है, पर मुझे लगता है कि 80 परसेंट सीड्स जो है वो जर्मिनेट हो जाएँगे। अभी एक और हफ़्ते के बाद ये पूरा जो ग्रो बैग है वो भर जाएगा। मैं इसकी एक बार अपडेट आपको लास्ट में फिर से दूँगी कभी अपने अगले वीडियो में। इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ अपनी मेथी को। ये देखिए, मेथी कितने अच्छे से ग्रो हुई है। मेथी में ट्रू लीव्स भी निकलने लगी हैं। ये देखिए, मेथी का जर्मिनेशन रेट बहुत ज़्यादा था। मुझे लगता है कि 95 परसेंट सीड्स तो जर्मिनेट हो गए होंगे। और ये देखिए सोया सोया थोड़ी लेट जर्मिनेट होता है। मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मेथी का तो अच्छे से ग्रो हो गया है, पर सोया ने अभी जर्मिनेशन स्टार्ट ही किया है। इस तरीके से सोया भी जर्मिनेट होना स्टार्ट कर दिया है। उम्मीद करती हूँ कि अच्छे से ये भी जर्मिनेट हो जाएगा। इसके बाद ये देखिए जो हमने अनियन और गार्लिक लगाया था वो भी निकल आया है। ये देखिए जो प्याज के पौधे हैं वो बहुत हेल्दी हैं। ये देखिए, ये चार से पाँच इंच की हाइट के लगभग लगभग हो चुके हैं। इसके बाद आपको दिखाती हूँ पालक। पालक की वीडियो मैंने नहीं बनाई थी, बट बिल्कुल आप इसको धनिया के जैसे ही कर सकते हैं। बस इन, इनके सीड्स को बीच से डिवाइड नहीं करना है, ब्रेक नहीं करना है। आप इनके सीड्स को डायरेक्ट धनिया के जैसे ही आप, या समझ लीजिए मेथी के जैसे ही आप डाल दीजिए, ये ग्रो हो जाती है। देखिए कितनी अच्छे से पालक ग्रो हुई है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। Thank you for watching, see you in next video, bye bye.